नमस्कार। World Heart Day के अवसर पर आज हम वो बातें करेंगे जो आपके मन में आती तो बहुत हैं, लेकिन आप सोचते हैं कि मुझे हार्ट अटैक नहीं हो सकता, अभी मेरी उम्र ही क्या है। तो आंकड़े ये कहते हैं कि 50 परसेंट हार्ट अटैक 50 साल से कम उम्र में आ जाते हैं और 25 परसेंट हार्ट अटैक तो 40 साल से भी कम की उम्र में आ जाते हैं। लेकिन अक्सर लोग ये सोचते हैं कि जब उम्र कम है तो Heart Surgery की नौबत नहीं आनी चाहिए, एंजियोप्लास्टी से या सिर्फ दवाएं खाकर काम चल जाना चाहिए। तो सबसे पहला सवाल हम आपसे ये पूछेंगे कि क्या आप हार्ट अटैक के लिए तैयार हैं? ये सवाल आपको डरा जरूर रहा होगा, लेकिन इस डर को कम करने के लिए हमारे साथ दो पैनलिस्ट मौजूद हैं। मैक्स हॉस्पिटल पटपड़गंज यूनिट से हमारे साथ हैं डॉक्टर वैभव मिश्रा, जो कि डायरेक्टर हैं कार्डियक सर्जरी के और सीटीवीएस में स्पेशलाइज करते हैं। हमारे साथ डॉक्टर पवन कुमार हैं, जो कार्डियोलॉजी में डील करते हैं और नॉन इन्वेजिव कार्डियोलॉजी, यानी जब आप कार्डियक सर्जन के पास नहीं जाना चाहते हैं तब आप एंजियोप्लास्टी कराने के बारे में सोचते हैं, उससे जुड़े हुए सारे सवालों के जवाब के लिए हमारे साथ डॉक्टर पवन कुमार हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप दोनों का। सर, सबसे पहले आपसे आ, मैं ये जानना चाहूँगी डॉक्टर वैभव कि कार्डियक सर्जरी को लोग आखिरी ऑप्शन के तौर पर क्यों देखते हैं कि हम तब जाएंगे जब हमारी उम्र भी ज़्यादा होगी और जब कोई और ऑप्शन नहीं बचा हो?
देखिए, इसका बहुत कुछ लेना देना हमारे सोशल वैल्यूज से है, जिसमें हमें हमारे देश में सर्जरी को हमेशा से बहुत जटिल और बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस माना गया है, जबकि अब एवोल्यूशन हो चुका है, सर्जरी बहुत सेफ हो चुकी है। लेकिन क्योंकि जो हमारा ओवरऑल माइंडसेट काफ़ी पीछे है, हम पुरानी विधाएं जो हैं, आयुर्वेदिक दवाइयाँ, चूरन चटनी, उस सबसे हम सारा कुछ वो एग्जॉस्ट कर लेना चाहते हैं, उसके बाद हम सर्जरी पे जाना चाहते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। सर्जरी में रिस्क बहुत कम होता है। आजकल हम लोग उस जगह पे पहुंच चुके हैं जहाँ पे the risk of bypass surgery is one percent और less, it is the same as that of flying a plane. आपको एंग्जाइटी रहेगी जब तक आपका हो नहीं जाएगा, जैसे एक फ्लाइट में रहती है जब तक आप लैंड नहीं कर जाते, but ultimately you will reach your destination on time. पर क्योंकि हमारे सोशल वैल्यूज ऐसे रहे हैं कि हमने सब उन विधाओं को जो नॉन सर्जिकल हैं हमेशा प्रेफरेंस दी है पुराने टाइम से, तो अब उस एक्सेप्टेंस में आने में टाइम लग रहा है। So this is one of the reasons why acceptance for surgery is really poor among Indian people.
So when we talk of surgeries, bypass surgery, heart bypass surgery सबसे मुश्किल मानी जाती है और ये एक परसेप्शन होता है कि सबसे ज़्यादा ब्लड लॉस भी इसी में होता है। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि ये जो ब्रॉड क्राइटेरिया है जिसके हिसाब से आप तय करते हैं कि इस व्यक्ति को तो बाईपास सर्जरी का ही ऑप्शन है, वो आप क्या बताना चाहेंगे?
देखिए, ये बहुत सारे मिले जुले फैक्टर्स हैं जिसके बेसिस पे ये डिसाइड होता है। अगर आमतौर पे एक रफ क्राइटेरिया ये है कि अगर तीनों नसों में ब्लॉकेज है तो वो केसेस बाईपास सर्जरी से ज़्यादा अच्छे से हो सकते हैं। अगर एक नस में ब्लॉकेज है या दो में है तो वो एंजियोप्लास्टी से, जो डॉक्टर पवन बताएंगे, उससे हो सकते हैं। इसी तरह अगर इमरजेंसी में प्रॉब्लम है तो उसमें एंजियोप्लास्टी बहुत लाइफ सेविंग है, आपकी जान तुरंत बच जाती है, जबकि सर्जरी करने में थोड़ा सा वक्त होगा। तो इसी तरह जब तीनों और कुछ और टेक्निकल चीज़ें, कहाँ पे ब्लॉकेज है, कितना ब्लॉकेज है, उस तरह से ये डिसाइड किया जाता है।
तो <clears throat> रफ क्राइटेरिया ये है कि अगर तीन नसें हैं उससे ज़्यादा में ब्लॉकेज है तो हाँ तो बाईपास सर्जरी रिकमेंडेड है। अगर इमरजेंसी है तो प्लास्टी रिकमेंडेड है। ये एक रफ गाइडलाइन है बट इट कीप्स चेंजिंग. कई बार तीन वेसल में भी अगर रिस्क है तो स्टेंट होता है, कई बार सिंगल वेसल में भी इमरजेंसी है तो सर्जरी होती है, but these are rough criteria.
ऑब्वियसली ऑब्वियसली बिल्कुल, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं, उसमें एज एक फैक्टर है, उसमें ब्लॉकेज की जो सिचुएशन है, जो पोजीशन है, वो कितनी थिक है, कितनी लाइट है, कहाँ पर है, ये सब एक सिचुएशन होती है। लेकिन डॉक्टर पवन, जो बहुत सारे पेशेंट इनके पास जाने से डरते हैं वो सबसे पहले आपके पास आते हैं और वो ये सोचते हैं कि नॉन इन्वेजिव रहे, एंजियोप्लास्टी हो जाए भले ही, लेकिन सर्जरी तक की नौबत ना आए। तो ऐसे पेशेंट्स के साथ आप कैसे डील करते हैं और कैसे डिसाइड करते हैं कि किसको किसकी ज़रूरत है?
बेसिकली हम लोग यही बोलते हैं जो मरीज के लिए सबसे अच्छा है पहला फैक्टर वो होना चाहिए। जैसे डॉक्टर साहब ने बताया, बीमारी, समय, दो तीन चीज़ों के ऊपर है। जैसे अगर एक्यूट हार्ट अटैक है तो सबसे सेफ एंजियोप्लास्टी या स्टेंटिंग है और वो लाइफ सेविंग है। 50 परसेंट हार्ट अटैक्स सर्वाइव नहीं करते, इवन 30 परसेंट हॉस्पिटल तक भी नहीं पहुंच पाते। लेकिन इसमें से सबसे पहले कार्डियोलॉजिस्ट या हम डील करते हैं, कहाँ ब्लॉकेज है उसको रिमूव करते हैं, क्योंकि ये लाइफ के लिए लाइफ सेविंग प्रोसीजर है। अगर उस टाइम पर, लेकिन उस समय भी या बाद में भी अगर ये लगता है, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया, डॉक्टर वैभव ने बहुत अच्छे से बताया है, तीन आर्टरीज में ब्लॉकेज है, साथ में अगर शुगर है किसी को, ब्लॉकेजेस ज़्यादा लंबी हैं, हार्ट की पंपिंग कम है, तो ये क्राइटेरिया हम लोग दोनों मिलकर डिसाइड करते हैं कि इस पेशेंट के लिए लाइफ लॉन्ग ज़्यादा अच्छा बाईपास सर्जरी है, क्योंकि वो लंबा चल पाएगा, उसका बेनिफिट ज़्यादा रहेगा।
ये आपने बहुत अच्छा पॉइंट उठाया। लोग ये सोचते हैं कि एज बहुत ज़्यादा हो जाए तब बाईपास करवाएं, लेकिन क्राइटेरिया बिल्कुल अलग है।
अलग है, क्राइटेरिया अलग है। जैसे कि आप सिंपल सोच सकते हैं कि एक कोई भी प्रोसीजर जो एंजियोप्लास्टी है मिनिमल या मिनिमम होगा, लेकिन आ, जो दूसरा बाईपास है उसके लिए अगर एडवांस डिजीज़ है, आप ये भी बोल सकते हैं तीनों नाड़ी में बहुत ज़्यादा ज़्यादा हैं, तो आप नंबर ऑफ स्टेंट बहुत सारे लगाएंगे तो उसके भी अपने कॉम्प्लिकेशंस हैं। तो पेशेंट टू पेशेंट नटशेल में बोल सकते हैं कि हमें एज टीम काम करते हैं और पेशेंट टू पेशेंट डिवाइस करते हैं, पर जो बेस्ट पेशेंट के बेनिफिट में है we have to do that, जो उसके लिए सबसे अच्छा है।
तो डॉक्टर साहब, एज कितना बड़ा क्राइटेरिया है इसमें?
इट मीन
देखिए, एज कोई क्राइटेरिया नहीं है। कोई भी आदमी, हर आदमी को अगर आप एज देना चाहें तो कोई मना नहीं करेगा।
हम्म।
तो मैंने जो मैक्सिमम ऑपरेट किया वो 89 ईयर ओल्ड की है, वो भी अनइवेंटफुल रिकवरी थी।
हम्म।
तो बाईपास सर्जरी के बाद कम से कम 10-15 साल, 15 साल तक मिलते हैं। तो age is not a criteria. उसके साथ अगर बहुत सारे दूसरे रिस्क फैक्टर्स हैं कि मोबिलिटी नहीं है, एक फ्रेल्टी स्कोर है, अगर वो पेशेंट चल नहीं पाते हैं, अपना काम धाम नहीं कर पाते हैं, तो उस तरह में शायद हम नहीं करें।
हम्म।
लेकिन अगर कोई सिर्फ उम्र age is not the number जैसा मैंने वो एक एक डायलॉग है it's not the age it's the mileage so अगर वो पेशेंट 85 भी 86 भी मोबाइल है फंक्शनल है अपना काम करते हैं अपनी देखभाल कर पाते हैं तो उनको उनकी सर्जरी होनी चाहिए बिल्कुल।
जैसे डॉक्टर साहब ने कहा माइलेज इंपॉर्टेंट है, तो अब जो मेडिकल एडवांसमेंट्स हैं वो भी यही कोशिश करती हैं कि जितनी नई टेक्नोलॉजीज हों वो आपको कम से कम नुकसान, ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा दें। इसीलिए चाहे बाईपास सर्जरीज की बात हो, चाहे एंजियोप्लास्टी की बात हो, रोज़ाना नए नए एडवांसमेंट्स हो रहे हैं, नई टेक्निक्स आ रही हैं। एंजियोप्लास्टी का भी सर एक कन्वेंशनल तरीका होता था कि ग्रोइन से एक कैथेटर जाता था लंबा चौड़ा, उसे हम नॉन इन्वेजिव कहते हैं, छोटा सा पंक्चर होता था, लेकिन अब वो भी बदल गया है, अब रेडियल एंजियोप्लास्टी आ गई है।
बिल्कुल पूजा, हमारे बेनिफिट्स के लिए मैं अपने ऑडियंस के बोलना चाहूँगा कि जैसे एडवांसमेंट जितना कार्डिक साइंस में और डॉक्टर साहब ने बताया ही सीटीवीएस में भी वन परसेंट मॉर्टेलिटी से कम है। ऐसे ही हमारे यहाँ जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी एंजियोप्लास्टी में, वो दो चीज़ें होती थी कि हम थाई से अगर जाते थे तो उसमें ब्लीडिंग के बहुत चांस होते थे और पेशेंट इमोबिलाइज या लेटे रहता था, बारह घंटे भी ज़रूरत पड़ता था, बड़ा मुश्किल होती थी। अब हम लोग पेशेंट का जो अब करते हैं रिस्ट टू हार्ट बोलते हैं, हाथ से हम करते हैं, इसमें कोई कट किसी भी तरह का नहीं होता, आपका नाइफ यूज़ ही नहीं होता किसी भी तरह से। This is just a small needle जो हम लोग बोलते हैं कि अगर आप जैसे ग्लूकोज की निडल है आप ऐसे समझा सकते हैं, वही एक निडल एक सुई जरा सी गई और आप उससे इंक दे के पूरा हार्ट देख सकते हैं। अगर सिर्फ एंजियोग्राफी टेस्ट है तो आप एक घंटे में घर जा सकते हैं साथ साथ, और आप अपने आप खाना खा सकते हैं, अपने आप बैठ के आराम से। मैं कुछ आपको शेयर कर सकता हूँ, कुछ फोटोग्राफ दिखा सकता हूँ जो पेशेंट बैठे हुए हैं और अपने आप ही कैथ लैब से निकलते हुए आराम से रिलैक्स्ड हैं और अगले दिन घर चले जाते हैं।
मतलब कुछ घंटों का ही प्रोसीजर।
कुछ घंटों का टोटल अगर सिर्फ एंजियोग्राफी टेस्ट है जो कि बहुत बड़ा टेस्ट लगता है सबको, हार्ट का टेस्टिंग है, तो आप दो घंटे में डे केयर बोलते हैं हम लोग। डे केयर मतलब आप सुबह आप विद, दो घंटे बाद ऑपरेशन होने के आप अपने घर पर होंगे। और अगर स्टेंटिंग भी होती है तो हाथ से। और अभी जो भी ट्रायल्स या जो डाटा आया है वो पंद्रह साल का एक डाटा पब्लिश हुआ कि पैर की एंजियोप्लास्टी या थाई और हाथ में क्या बेटर है, तो उसमें यह देखा गया कि जान ज़्यादा अच्छी बचती है, हार्ट अटैक में स्पेशली हाथ की एंजियोप्लास्टी ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि जान, और उसकी वजह यह मानी गई क्योंकि ब्लीडिंग का रिस्क बहुत ज़्यादा है, पैर की नसें बहुत मोटी होती हैं, ब्लीडिंग बहुत होती है और खून पहले ही पतला होता है, हार्ट अटैक में हमें करना पड़ता है पतला, तो उसकी वजह से सर्वाइवल रेट, सारे फायदे हाथ के जो एंजियोप्लास्टी थी हाथ की स्टेंटिंग से काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट माने गए रादर देन पैर की एंजियोप्लास्टी से।
जिसे अब डॉक्टर साहब हम रिस्ट टू हार्ट कह रहे हैं, कितना कॉमन है अब ये प्रोसीजर?
ये आ, हम लोग अपनी मैक्स पटपड़गंज में 95 परसेंट प्रोसीजर्स हम अपने हाथ से कर रहे हैं। आ, बची जगह भी काफ़ी जगह धीरे धीरे प्रिवलेंट हो रहा है, ठीक है, ये प्रोसीजर, क्योंकि ये चीपर भी है। चीपर इसलिए क्योंकि हॉस्पिटल स्टे कम हो जाता है आपका, आपका पेशेंट को कंफर्टेबल है, और साथ में ये है कि ओवरऑल ट्रायल सारे दिखा रहे हैं कि डेथ का भी रेट कम है, ब्लीडिंग का कम रिस्क है।
कम हो जाता है।
लेकिन इसके साथ एक ही जो लिमिटेशन थी वो ये थी कि लर्निंग कर्व थोड़ा बड़ा होता था इनिशियली, क्योंकि इंडिया में हम लोग पैर से ही ज़्यादा एक्लेमेटाइज हैं करने के, बड़े हॉस्पिटल्स में हमने भी जीबी पंत में, एम्स में हम लोग जहाँ भी रहे हैं वो अधिकतर थाई से या अधिकतर होता था। तो this is a relatively new thing जो कि धीरे धीरे पर्सपेक्ट में आ रही है। दैट इज़ वाई इसका जो सामान था या हार्डवेयर हम बोलते हैं वो कम अवेलेबल था। अभी इस पर काफ़ी काम हो रहा है एंड नाउ अब तो 90 टू 95 परसेंट प्रोसीजर्स अभी हाथ से ही चल रहे हैं।
ये
एटलीस्ट पटपड़गंज में हम लोग कर रहे हैं, बची जगह भी काफ़ी लोग कर रहे हैं।
ये एक वो एडवांसमेंट है जो आपके फ़ायदे के लिए भी सोची गई है और किस तरह से हार्ट प्रोसीजर्स को और आसान बनाया जाए। Same principle applies to bypass surgery also. पहले लोगों को लगता था कि बहुत ब्लड लॉस होगा, कई घंटों सर्जरी चलेगी और उसके बाद जो पोस्ट ऑप रिकवरी है वो बहुत लंबी होगी। वो सिनेरियो किस तरह से बदला है?
देखिए, अब वो सिनेरियो काफ़ी हद तक बदल चुका है। बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजीज आ चुकी हैं जिससे blood transfusion requirement almost minimal है। इनफैक्ट अगर किसी का हीमोग्लोबिन 12 ग्राम या उससे ज़्यादा है तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन नहीं लगता। उसके लिए बहुत सारी ब्लड कंजर्विंग स्ट्रैटेजीज है। But more than that, minimal invasive cardiac surgery which is done through small cut about five centimetre cut in left side of chest, जिससे स्टर्नोटमी यानी कि छाती की हड्डी को काटने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो सर्जरी में जितने जो ड्रॉबैक्स होते थे वो छाती की हड्डी के काटने से होते थे, जैसे ब्लड लॉस हो या इन्फेक्शन हो या पेन हो। तो ये तीनों फैक्टर अब हटा दिए गए हैं कि हम साइड से उसको कर पाते हैं, जिससे ब्लड लॉस भी कम होता है, पेन भी कम होता है और इन्फेक्शन रेट भी कम होता है। लेकिन ये हर किसी में नहीं किया जा सकता, कुछ स्पेसिफिक चुनिंदा लोगों में इसके ये किया जा सकता है। बट अगर हम मिडलाइन से सर्जरी की बात करें तो वो भी वन परसेंट सेफ है और उसमें भी ब्लड ट्रांसफ्यूजन की रिक्वायरमेंट्स अब बहुत कम हो चुकी हैं। हमारे पास सेल सेवर नाम की डिवाइस होती है जो लॉस हुए ब्लड को कलेक्ट करके उसको रिफाइन करके फिर से end of the procedure patient को दे दिया जाता है, उसके साथ उसी ब्लड को या और उसके साथ अगर उसकी ज़रूरत, अगर हम एंटिसिपेट कर रहे हैं कि उतना ब्लड लॉस नहीं होगा तो उसकी भी ज़रूरत नहीं है।
वही ब्लड वापस।
पेशेंट का खुद का एक यूनिट ब्लड ओटी टेबल पे ले लिया जाता है बैग में और उसी को बाद में ट्रांसफ्यूज कर दिया जाता है। It is very common, या या उसी सेम ब्लड बैंक में उसको ब्लड बैग में उसको ब्लीड करा दिया जाता है एंड वो one unit after the procedure transfuse कर दिया जाता है।
And it is enough.
So there are number of strategies like this which have which are there and being used for a long time. और जहाँ तक रही प्रोलॉन्ग रिकवरी की बात, तो नॉर्मल मिड लाइन सर्जरी के बाद भी patient usually starts walking next day and goes home on day five.
Okay.
MICS के बाद वो और कम हो गया है, एमआईसीएस के बाद तीसरे या चौथे दिन छुट्टी हो जाती है। छः महीने के बाद तो दोनों सर्जरी में कोई अंतर नहीं है, चाहे वो मिड लाइन से करें या एमआईसीएस करें। बट हाँ, पहले छः महीने में अगर हम किसी में एमआईसीएस करते हैं तो बिकॉज शोल्डर मूवमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बोन नहीं कटी है, तो they can have their full functional capacity from day two day three of surgery.
And as people perceive that once we had a bypass done, we can't do this, we can't do that, वो भी अब नहीं है सिर्फ।
बिल्कुल नहीं है। हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने बाईपास सर्जरी के बाद आ, बहुत बड़ी बड़ी मिनिस्ट्री संभाली और हमारे प्रधानमंत्री जो थे उनका भी बाईपास हुआ था और बहुत सारे लोग ऐसे फ़िल्म स्टार से लेके पूर्व प्रधानमंत्री या जी।
पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की आप बात कर रहे हैं। जी, तो ये जो पूरी जो डिस्कशन है ये आपके मिथ्स को क्लियर करने के लिए है, लेकिन एक बहुत बड़ा फैक्ट है जिसे हम लोग दरकिनार कर देते हैं, वो ये है दैट जो जिससे हमने बात शुरू की, are you ready for an heart attack? यानी कि अगर अभी आपकी उम्र नहीं है, आप 40 से कम हैं, आप 35 के हैं, आप फिट दिखते हैं, तो आपको लगता है अरे हम बहुत दूर हैं हार्ट अटैक के खतरे से। इसको हम अब मानने की लोग गलत सोचते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। पूजा, अभी जो स्टडीज़ हैं अभी बता रही हैं कि 33% इंडियन एडल्ट्स जो डेथ होती है वो हार्ट अटैक से, one third Indian adults dies due to heart attack. So adults and uh, even in less than 30% of uh, 30 year of age, sorry, then 10% patient has heart attacks. And uh, to be fair, two points has to be taken in consideration in India. Hindustan में दो चीज़ें हैं, हमारा हार्ट अटैक अमेरिका से 10 साल पहले होता है, वहाँ 50 साल है, हमारी 40 साल है, और हमारा हार्ट अटैक तीन गुना ज़्यादा सीवियर या फेटल या डेथ देता है। ये हमारे इंडियंस में अनफॉर्चुनेट है क्योंकि हमारी जेनेटिक्स ऐसी है।
ज़्यादा
तो दोनों चीज़ें हैं कि डेथ का चांस तीन गुना ज़्यादा है और हार्ट अटैक दस साल पहले है। तीन रिस्क फैक्टर उसके लिए माने जाते हैं जो सबसे ज़्यादा मॉडिफिएबल बोलते हैं, जिसको हम चेंज कर सकते हैं, जैसे कि डायबिटीज़, दूसरा स्मोकिंग।
जी बिल्कुल।
स्मोकिंग हमारे यहाँ बड़ी प्रिवलेंट है, इसको हम छोड़ सकते हैं, स्मोकिंग, इन हाइपरटेंशन और इंक्रीज बीएमआई या वेट हम जो बोलते हैं। नॉन मॉडिफिएबल जो बोलते हैं, जो हम चेंज नहीं कर सकते, जैसे फैमिली हिस्ट्री है। फॉर एग्जाम्पल अभी एक सेलिब्रिटी का काफ़ी ज़्यादा था शुक्ला जी का, तो वो उसमें दोनों एग्जैक्टली वो दो दो रीजंस थे, अगर दो क्यूमुलेटिव होंगे उनके दो रीजंस थे, one was that family history and his father has cardiac problem in 2004 and 5 we were there, and the second was that smoking, I think so.
चालीस की उम्र में हार्ट अटैक आने के बाद Ji
So अगर ये रिस्क फैक्टर है then one should, I usually say please keep your heart attack risk also. We keep our credit scores, we keep our insurance scores, be prepare for your, ready for your heart attack with your uh, heart attack risk also. So heart attack risk is, one is family history, second is diabetes, third is smoking, fourth is hypertension and your weight. If you are like this, then they say, are then are you ready? Then what will you do? If you have some accident, then you will call a doctor or something like that. So what, what are the symptoms for heart attack? Only three things you have to remember. First is, अगर चेस्ट पेन आपको लग रहा है जो पूरी छाती में है और इसमें से आपको कुछ भी है, शुगर है साथ में, लेकिन सबसे चेस्ट पेन किसी भी तरह का हो सकता है, छाती में दर्द के साथ अगर पसीना है, जिसको हम लोग बोलते हैं ठंडा पसीना, हमारे यहाँ क्योंकि एटमॉस्फेयर चेंज होता है, हम लोग सब लोग एसी में नहीं रहते, अगर आप ठंडा पसीना साथ में आ रहा है तो इसको हार्ट अटैक का सिम्टम माने। इमीडिएटली आपके पास कोई भी एक नंबर ऐसा होना चाहिए किसी भी कार्डियोलॉजिस्ट का, जिसको कि आप इमीडिएट फ़ोन कर सके कि डॉक्टर साहब मुझे ये हो रहा है, मुझे क्या करना है।
आपके पास दो नंबर होने चाहिए, दूसरा एक ईसीजी जगह होनी चाहिए जहाँ ईसीजी करा सकें आप, नियर बाई जहाँ भी आप हैं। आप ईसीजी कराएं, इमीडिएटली उस डॉक्टर को आप अपना ईसीजी व्हाट्सएप करें, इससे ही आपकी 90% लाइफ सर्वाइवल 50% हो जाएगा। वो बता सकता है आपको, जो भी आपका फ्रेंड है, डॉक्टर है, हॉस्पिटल है कि जी हार्ट अटैक है, इमीडिएटली एक लाइफ सेविंग पिल आपको रखनी बहुत ज़रूरी है। आपके माध्यम से मैं ज़रूर कहना चाहूँगा क्योंकि 30% लाइफ दुनिया में बची हैं खाली एक डिस्प्रिन नाम से। डिस्प्रिन इज़ लाइफ सेविंग. जितना इफेक्ट पाँच पैसे की पिल का है डिस्प्रिन का, उतना ही इफेक्ट तीस हज़ार के इंजेक्शन का है जो टेनेक्टिप्लेज हम हॉस्पिटल में लगाते हैं। दोनों से सर्वाइवल बराबर है। हर घर में नहीं, डिस्प्रिन हर पॉकेट में होनी चाहिए, हर हॉस्पिटल में होनी चाहिए।
तो कुछ नहीं है आपके पास तो उसका यूज़ कर सकते।
आप डिस्प्रिन अगर अचीव करेंगे तो तीस परसेंट डेथ बच जाती है हार्ट अटैक से। लोग सॉर्बिट्रेट बोलते हैं, वो मिथ है, सॉर्बिट्रेट नहीं देनी है, उससे बीपी कम हो जाता है। आपको सॉर्ब अगर आप डिस्प्रिन रखेंगे तो आपकी लाइफ बच जाती है, आप हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे। हॉस्पिटल पहुंचने के बाद जैसे पूजा डिस्कस किया, आप हाथ से हम इंक डाल के देख लेते हैं, विद इन टेन मिनट्स हम एंजियोग्राफी कर देते हैं, ट्वेंटी मिनट्स में angioplasty and your life is saved और योर वेलबींग, जो भी फ्रेंड्स हैं, लाइफ सेव हो गई। तो these are the three steps. One is you should have a, a credit score, like credit score, your heart attack risk score. Second, a doctor number. Third, a ECG place. And fourth, to go to a nearby hospital and with Disprin.
So rate yourself and assess your heart risk. जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, डॉक्टर पवन ने, डॉक्टर वैभव, डॉक्टर साहब ने कहा कि जेनेटिक्स बहुत रोल प्ले करते हैं, इंडियंस जो हार्ट अटैक से प्रीडिस्पोज्ड हैं। आप क्या देखते हैं आज की डेट में हम लाइफस्टाइल को कितना जिम्मेदार मानते हैं और जीन्स को कितना जिम्मेदार मानते हैं?
Lifestyle, lifestyle is a major risk factor. Lifestyle की चेंजेस की वजह से ये सब हुआ है। जब हम जेनेटिक्स की बात करते हैं तो ये जानना ज़रूरी है कि जेनेटिक्स कैसे कंट्रीब्यूट करता है। सी, कोलेस्ट्रॉल होता है हमारी बॉडी में, कोलेस्ट्रॉल को मेटाबोलाइज करने के लिए बहुत सारी जीन्स होती है। इन जीन्स का मेटाबॉलिज्म डिफेक्टिव होता है, ये हमको हमारे पेरेंट्स और हमारी फैमिली में पास ऑन होता है। तो जेनेटिक जो रिस्क फैक्टर है वो कोलेस्ट्रॉल, हाइपर कोलेस्ट्रॉलीमिया से है, मतलब कि वो जीन्स जो हमारे कोलेस्ट्रॉल को मेटाबोलाइज करेंगी वो कहीं ना कहीं वो जीन्स डिफेक्टिव होती है, और ऐसी हजारों अननेम्ड जीन्स हैं, इसलिए इनका कोई नाम नहीं है। तो वो फिर इनहेरिट हो जाता है, हमारा कोलेस्ट्रॉल मेटाबॉलिज्म डिफेक्टिव होता है। तो अगर वेट कम भी हो, और ऐसे लोग आपने देखा होगा जरूरी नहीं कि वो ओबीज हो, मोटे हो, बट उनका cholesterol metabolism defective genetic level, so then they inherit the risk. जहां तक ये लाइफस्टाइल, तो lifestyle again, lifestyle has change so much. अगर आप देखें कि आज से पचास साल पहले जॉब्स क्या होते थे, they were all manual jobs, physical jobs, demanding lot of physical activity, agriculture ये। उसके बाद अब धीरे धीरे ऑफिस जॉब्स आ गए। एक टाइम पे क्या था कि अगर आपको ऑफिस जॉब भी है तो आपको public transport was not so well, आप चलते थे।
कहीं पे बस पकड़ने के लिए, मार्केट जाते थे सब्जी लेने के लिए, but आज ई कॉमर्स से everything is available at home.
Hmm. We used to walk a lot.
You have door to door service from from your work place to your home. So physical activity इतनी कम हो गई है। अब because of this being busy you don't have time to cook, so you are relying on on fast food. अब उसकी वजह से क्या हो रहा है, आपकी फिजिकल एक्टिविटी कम हो गई, आप फास्ट फूड क्योंकि वो जल्दी बन जाता है, but it is loaded with saturated fat, salt, जितनी भी खराब चीज़ें टेस्टी होता है, नो डाउट पिज्ज़ा पास्ता क्योंकि जल्दी बन जाते हैं, जल्दी मिलते हैं, टेस्टी भी होते हैं।
So in today's time, what do you see the ratio, genetic factors versus lifestyle factors?
Both are contributory and genetic factor plus lifestyle. Genetic factor तो जैसा हमने देखा Indian race is more susceptible to heart attack क्योंकि हमारी साइज भी कम होता है कोरोनरी आर्टरीज का, so we are more susceptible.
Right.
उसके ऊपर से हमने वो लाइफस्टाइल अडॉप्ट कर ली जो वेस्टर्न कल्चर ने की है, तो ये this is even more detrimental, it is causing even more harm, both the factors combined. Lack of physical exercise, अभी हमारे यहाँ एक्सरसाइज के लिए उतना जागरूकता नहीं है, लोग करते नहीं है, so people are accepting sedentary lifestyle. और अगर आप देखें तो पुराने ज़माने में हम, क्योंकि हमारा वो देश था जहाँ पे आ, खाने की बहुत प्रॉब्लम रहती थी, तो अगर किसी का पेट निकला है तो ये माना जाता था वो भरे पूरे खाते पीते घर का है।
खाते पीते घर का।
<laughs> तो हम अभी भी वो खाते पीते घर, क्योंकि हमारे यहाँ इतने बंगाल फेमिन और पता नहीं क्या क्या हुआ, अब वो सोशली इतना हमारे उसमें चला गया है कि we accept this little bit of plump as being something which is good, fortunate we have food.
Right. Fortunate that we have food to eat.
हाँ, तो वो खाते पीते घर का, इसीलिए उस जमाने में जिसके पास फूड होता था उसका पेट निकल जाता था। तो अब लेकिन अब ये सब चेंज करना पड़ेगा। We have to go, we have to accept that you know diabetes, obesity, overweight, BMI more than 25, all these are risk factors.
Right.
और ये अब धीरे धीरे we have all these channels and media and social media कि इसके थ्रू ही जागरूकता होगी कि लोग समझेंगे कि ये this is not normal. If you're diabetic, it is not normal. If you're overweight, it is not normal. If you're smoking, it is not normal. If you're hypertensive, cholesterol is high, then you suffer the, you will have a great deal of risk of heart attack.
बिल्कुल, तो जैसे डॉक्टर वैभव मिश्रा और डॉक्टर पवन कुमार ने आपको बताया, भारतीयों का खतरा बड़ा है, इसीलिए भारतीयों को सावधानी भी ज़्यादा रखने की ज़रूरत है। अगर आपका वेट ज़्यादा है तो खुद को खाते पीते घर का मत समझिए। आपके पास एक्सरसाइज का टाइम नहीं है, सीढ़ियाँ चढ़िए, आपके ऑफिस में लिफ्ट होगी उसे छोड़ दीजिए। सिगरेट छोड़ने के लिए बताना कोई नई चीज़ नहीं है, आप जीन्स नहीं बदल सकते लेकिन लाइफस्टाइल फैक्टर्स बदल सकते हैं। और दोनों डॉक्टर्स ने आपको ये भी बताया कि लास्ट मिनट आप क्या कर सकते हैं। आखिरी सवाल आप दोनों से सर, गोल्डन आवर की बहुत वैल्यू बताई जाती है whenever you have a heart issue, तो उसमें किसी भी व्यक्ति को लास्ट मिनट आप कोई दो तीन टिप्स देना चाहें, क्या करना चाहिए?
देखिए, अगर आपको ऐसा लगता है, सबसे पहले तो ये चीज़ की सिम्टम्स, अगर आपको चेस्ट में कोई भी अनयूजुअल सेंसेशन हो रहा है तो इसको ये मत सोचिए गैस है, एसिडिटी है, इसको टाइम वेस्ट मत करिए। अगर आपको कुछ भी अनयूजुअल सेंसेशन हो रहा है, if you are above the age of 40, diabetic, hypertensive, तो आप अज्यूम करिए हार्ट अटैक हो सकता है। उस कंडीशन में जैसा ये डिस्कस किया गया, अगर एस्पिरिन है आपके पास तो लीजिए, नहीं तो समय वेस्ट मत करिए। नियरेस्ट जो हॉस्पिटल है जहाँ पे आपको पता है कि cath lab, angiography, heart surgery की सुविधा है, स्पेशली एंजियोग्राफी या कैथ लैब की सुविधा, आप वहाँ जाइए इमरजेंसी में, क्योंकि वहाँ अगर एक घंटे के अंदर अंदर आपकी एंजियोप्लास्टी करके अगर स्टेंट डाल दिया गया तो आपकी जान बच जाएगी। इसलिए don't assume any kind of chest discomfort और chest pain for acidity, gastritis, something else, please go to a nearest centre. और दूसरी चीज़ ये मैं बोलूँगा कि अगर आपको जो भी ट्रीटमेंट स्पेशलिस्ट बोलते हैं, अब ज़माना you know we see everybody using smartphone, but जब ट्रीटमेंट की बात आती है तो हम सबसे पहले सबसे पुराना और सबसे सबसे पुराना ट्रीटमेंट चाहते हैं कि किसी चटनी किसी चूरन से हमारा काम हो जाए। ऐसा नहीं है। अगर आपको बताया गया है कि एंजियोप्लास्टी है तो प्लीज़ करवाइए। अगर आपको बोला गया है कि बाईपास सर्जरी वन परसेंट से कम रिस्क है, उसको प्लीज़ कराइए, क्योंकि फिर आप आप बहुत सारे ऐसे आप देखते हैं सेलिब्रिटीज जिनको हॉस्पिटल पहुंचने का भी मौका नहीं मिला, डायग्नोसिस का भी टाइम मिला। तो अगर आप हॉस्पिटल पहुंचे और आपकी डायग्नोसिस बनी है तो consider yourself very fortunate and then you should not ignore the advice of the doctors. Should go ahead for the treatment which has been advised, whether it is plasty or surgery. Everything is equally safe. There's nothing more precious than life.
कोई टिप्स आप देना चाहेंगे अपने व्यूअर्स
हाँ Pooja, first is heart attack ही अकेला है जिसमें 40 टू 50 परसेंट फैटेलिटी है, डेथ है। दो में से एक आदमी uh, रास्ते में एक्सपायर होने के चांस है। तो जैसे डॉक्टर साहब ने कहा इसको लाइट नहीं लेना, पहला। दूसरा, डोंट ड्राइव. आप एक एम्बुलेंस नंबर रखना बहुत ज़रूरी है आपके पास में, किसी भी जगह का जो नियर बाई जगह है, जिससे कि आप इमीडिएटली कॉल कर सकें। आप हॉस्पिटल पहुंचिए, तीन चीज़ें। हॉस्पिटल पहुंच के जो इमरजेंसी मेडिकेशंस हैं एकदम आपको दी जाएंगी, वही लाइफ आपकी काफ़ी सर्वाइव कर देती हैं। और चौथा टिप जो रहेगा, जैसे डॉक्टर साहब ने भी बोला है अभी, आप इमीडिएटली एंजियोप्लास्टी हाथ से हो, कई बार हमें थाई से भी रेयर केसेस में करनी पड़ती है, तो you have to obey the, आपको डॉक्टर की एडवाइस माननी है, इमीडिएट ट्रीटमेंट लेना है। तीन घंटे बाद आजकल हम पेशेंट को मोबिलाइज कर देते हैं हार्ट अटैक के बाद, एक दो घंटे बाद कर देते हैं, अगले दिन हम घर भेज देते हैं।
जी।
जबकि उसी में ही डेथ चांस, किसी बीमारी में डेथ चांस सडनली और एडल्ट रिप्रोडक्टिव एज जो हम लोग बोलते हैं, उसमें पूरी फैमिली अनएक्सपेक्टेड सडन डेथ सबसे बड़ा कारण है। तो इसको लाइटली ना लें और अपने लिए तैयार रहें, ready for your heart attack and for your family, for your members, everybody, and try to help them also at that time. अगर उनके पास गाड़ी नहीं है, कोई बोल रहा है तो आप अपनी गाड़ी दें, पर don'ts are that you shouldn't drive, you should be relaxed. Okay,
तो World Heart Day के मौके पर अपना हार्ट स्कोर देखिए, कितना हेल्दी है कितना अनहेल्दी है, अपने वार्निंग साइंस लिख लीजिए और क्या नहीं करना है वो सबसे पहले नोट करके रखिए। कोशिश कीजिए आपको हॉस्पिटल जाने की नौबत ना आए, लेकिन अगर आती है तो उसे टालिए मत। भारत की जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो ग्लोबल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक है, उतनी ही बेहतरीन है जितनी वेस्ट में है, इसलिए डरने की ज़रूरत नहीं है, देर से पहले पहुंचना ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन कोशिश कीजिए उसकी नौबत ना आए। Thank you so much for talking to us. Thank you so much doctor Mishra, thank you so much doctor Vaman.
thank you.